नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम CPCT exam November 2022 के लिए कंप्यूटर से संबंधित एक इंपोर्टेंट टॉपिक को समझने वाले हैं। यह हमारा CPCT exam November 2022 के लिए पार्ट नंबर 23 है। इस वीडियो में हम एमएस एक्सेल के स्टैटिस्टिकल फंक्शन को समझने वाले हैं, जो कि CPCT exam के लिए एक इंपोर्टेंट टॉपिक है। CPCT के एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन एमएस एक्सेल के फंक्शन से संबंधित होते हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने मैथ एंड ट्रिग्नोमेट्री के फंक्शंस को समझा था। आज की वीडियो में हम स्टैटिस्टिकल फंक्शन की कैटेगरी को समझने वाले हैं। यह एक ऐसी कैटेगरी है जो स्टैटिक्स डेटा पर, सांख्यिकीय डेटा पर वर्क करती है। यदि एक्सेल में आपके पास कोई सीरीज वाला डेटा है, लिस्ट है, सीरीज है, उस पर आपको कोई ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो स्टैटिस्टिकल फंक्शन का यूज किया जाता है। जनरली इसे स्टैटिक्स डेटा पर यूज करने के लिए बनाया गया है। तो आज की वीडियो में हम एमएस एक्सेल के स्टैटिस्टिकल कैटेगरी के कुछ इंपोर्टेंट फंक्शन को समझेंगे जो कि कई बार पेपर में पूछे गए हैं। तो चलिए चलते हैं एमएस एक्सेल सॉफ्टवेयर पर और स्टैटिस्टिकल कैटेगरी के कुछ इंपोर्टेंट फंक्शंस को समझते हैं। तो यहां पर हमने एमएस एक्सेल में एक लिस्ट तैयार करी है जिसमें हमें कुछ फंक्शंस को सीखना है, समझना है। यह सभी स्टैटिस्टिकल कैटेगरी के फंक्शन हैं जिनको आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं। यह सभी फंक्शन सीरीज पर, लिस्ट पर वर्क करते हैं। यहां पर हमने लगभग 13 टाइप्स के 13 प्रकार के फंक्शंस की लिस्ट तैयार करी है जिनको आज की वीडियो में हम समझेंगे। साथ ही साथ हमने यहां पर एक सैंपल डेटा तैयार किया है। इस डेटा पर हम यह सभी फंक्शन प्रैक्टिकली यूज करना सीखने वाले हैं। यह सभी फंक्शन कई बार पेपर में पूछे जा चुके हैं। या तो आपसे पूछ लिया जाता है कोई फंक्शन क्या वर्क करता है, या फिर आपको एक फंक्शन लगाकर दिया जाता है जिसका आपको आउटपुट बताना होता है। आप सभी ने इनमें से कुछ फंक्शंस को पहले भी पढ़ा होगा, समझा होगा, हो सकता है आपने सभी फंक्शंस को पढ़ा हो, लेकिन जब आप इस कंप्लीट वीडियो को देखेंगे तो आपको इन फंक्शन से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन तैयार करने मिलने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो का। देखते हैं आज का हमारा पहला फंक्शन जो कि है एवरेज फंक्शन। एवरेज फंक्शन, यहां पर हमने एवरेज फंक्शन के फोर टाइप्स को लिखा है। सबसे पहले हम एवरेज फंक्शन को समझ रहे हैं और इसके फोर टाइप्स होते हैं एक्सेल में। पहला होता है एवरेज, दूसरा होता है एवरेज ए, तीसरा होता है एवरेज इफ और चौथा होता है एवरेज इफ्स। तो यहां पर हम एवरेज फंक्शन के टोटल फोर टाइप्स को समझने वाले हैं। एवरेज क्या होता है? एवरेज का मतलब होता है औसत।
औसत। यदि आपको एक्सेल में कुछ नंबर का औसत निकालना है, एवरेज निकालना है, तो आप एवरेज फंक्शन का उपयोग कर सकते हैं। कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है कि एक्सेल में एवरेज कैलकुलेट करने के लिए किस फंक्शन का उपयोग किया जाता है। एवरेज कैलकुलेट करने के लिए आपको यहां पर एवरेज फंक्शन की अलग-अलग स्पेलिंग दी जाती हैं और आपको वहां पर बताना होता है कि एक्सेल में कौन सा एवरेज फंक्शन है। आपको शॉर्ट में दे दिया जाता है एबीजी, एबीईजी, लेकिन याद रखें एक्सेल में एवरेज कैलकुलेट करने के लिए एवरेज फंक्शन को हमें पूरा टाइप करना होता है, मतलब एवरेज फंक्शन का कोई शॉर्ट फॉर्म नहीं होता है। यदि आपको एवरेज कैलकुलेट करना है तो आपको एवरेज फंक्शन की पूरी स्पेलिंग टाइप करनी होती है। तो समझते हैं हमारा पहला फंक्शन जो कि है एवरेज फंक्शन। एवरेज मतलब औसत निकालना। यदि आपके पास एक्सेल में कुछ नंबर्स हैं और आप उनका औसत निकालना चाहते हैं, एवरेज निकालना चाहते हैं, तो आप इस फंक्शन का उपयोग कर सकते हैं। यह फंक्शन केवल नंबर का औसत निकालता है। यह फंक्शन केवल उन्हीं सेल को चेक करता है जिनमें नंबर भरे होते हैं। यदि किसी सेल में टेक्स्ट भरा है या लॉजिकल वैल्यू भरी है तो यह उसको चेक नहीं करता है। पहले हम एवरेज को समझेंगे, उसके बाद हम एवरेज ए को समझेंगे और दोनों में कुछ डिफरेंस भी होते हैं उनको समझेंगे। पहले हम सीखते हैं एवरेज फंक्शन को यूज करना। हमने यहां पर जो टेबल बनाई है इसमें कुछ स्टूडेंट के मार्क्स हैं, नंबर हैं। यदि हमें इन सभी मार्क्स का एवरेज कैलकुलेट करना है तो हम एवरेज फंक्शन का यूज कर सकते हैं। यहां पर हमने इक्वल के साथ एवरेज फंक्शन को टाइप किया और एवरेज फंक्शन के अंदर हमने स्टूडेंट के मार्क्स को सिलेक्ट कर दिया, एक रेंज दे दी। अब एवरेज फंक्शन क्या करेगा, सभी स्टूडेंट के मार्क्स को पहले ऐड करेगा, टोटल निकालेगा, फिर जितने भी ये मार्क्स हैं उतने से भाग दे देगा और यहां पर कैलकुलेट कर देगा हमारे एवरेज को। एवरेज फंक्शन ने क्या किया, हमने जो रेंज दी थी उस रेंज को पहले ऐड किया, फिर जितने भी हमारे स्टूडेंट हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट हैं, उतने से उस टोटल को डिवाइड कर दिया। इस प्रकार से एवरेज कैलकुलेट होकर आ जाता है। तो यह हमारा पहला फंक्शन है जो कि कुछ नंबर्स का एवरेज या औसत कैलकुलेट करता है। एक्सेल में एवरेज कैलकुलेट करने के लिए एवरेज नाम का फंक्शन यूज किया जाता है जो कि औसत निकालता है। लेकिन एवरेज फंक्शन केवल नंबर पर वर्क करता है, केवल नंबर पर। यदि किसी सेल में टेक्स्ट होगा या लॉजिकल वैल्यू होगी तो यह उस पर वर्क नहीं करेगा। यदि किसी सेल में टेक्स्ट होगा या लॉजिकल वैल्यू होगी तो उस पर एवरेज फंक्शन वर्क नहीं करेगा। फॉर एग्जाम्पल, हमने यहां पर यदि एक सेल में कोई टेक्स्ट टाइप कर दिया, फॉर एग्जाम्पल हमने यहां पर लिख दिया दमोह, तो आप देख सकते हैं अब हमारा एवरेज चेंज हो गया है। अब हुआ क्या है, पहले हमारे जो स्टूडेंट के मार्क्स थे सभी स्टूडेंट के मार्क्स को जोड़ा गया था, फिर जितने भी ये मार्क्स थे उतने से भाग दिया गया था। लेकिन अब क्या होगा, जो एवरेज फंक्शन है वह इस सेल को काउंट नहीं करेगा। मतलब अब जब टोटल में भाग दिया जाएगा तो एक सेल को कम कर दिया जाएगा, इस सेल को काउंट नहीं किया जाएगा। पहले इस सेल को काउंट किया जा रहा था, अब इस सेल को काउंट नहीं किया जाएगा। तो जो एवरेज फंक्शन है वह केवल नंबर को काउंट करता है, नंबर पर वर्क करता है, टेक्स्ट पर वर्क नहीं करता है। इसी प्रकार से यदि हम किसी सेल में कोई लॉजिकल वैल्यू भर देते हैं, लॉजिकल वैल्यू मतलब ट्रू या फॉल्स, तो एवरेज फंक्शन उसको भी चेक नहीं करता है, उस पर भी वर्क नहीं करता है। एवरेज फंक्शन केवल नंबर पर वर्क करता है, केवल नंबर पर, ना यह लॉजिकल वैल्यू पर वर्क करता है, ना ही यह टेक्स्ट पर वर्क करता है। इसको हम एक और एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने यहां पर लिखा टू टू टू, यह हमारे थ्री नंबर हैं, तीन नंबर हैं। अब यदि हम तीनों का एवरेज निकालें तो हमने यहां पर लिखा इक्वल एवरेज और हमने यहां पर रेंज दी है, हमें इन तीनों नंबर का एवरेज निकालना है। तो हमारे तीन नंबर हैं, दो चार छह होगा टोटल, और तीन नंबर है, छह में तीन से भाग दिया जाएगा तो हमारा जो एवरेज निकलेगा वह निकलेगा दो। आप देख सकते हैं एवरेज कितना निकला हमारा, दो निकला। लेकिन यदि हम यहां पर एक सेल में नंबर के स्थान पर कोई टेक्स्ट टाइप कर देते हैं तो अब आप देख सकते हैं अब हमारा एवरेज कितना आ रहा है, दो आ रहा है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि पहले इन दोनों को जोड़ा जाएगा, इन दोनों को जोड़ा गया तो कितना होगा, दो और दो चार। और अब यहां पर तीन से भाग नहीं दिया जाएगा, दो से भाग दिया जाएगा, और जब चार में दो का भाग देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। आप देख सकते हैं यदि हम चार में दो का भाग देते हैं तो आंसर कितना आएगा, दो। यहां पर अब तीन से भाग नहीं दिया जाएगा, यहां पर दो से भाग दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि एक सेल में तो टेक्स्ट है। इसी प्रकार से यदि हम यहां पर एक लॉजिकल वैल्यू टाइप कर देते हैं, लॉजिकल वैल्यू, तो भी एवरेज फंक्शन उसको काउंट नहीं करता है, उसको चेक नहीं करता है। एवरेज फंक्शन केवल उन्हीं सेल पर वर्क करता है जिन सेल में नंबर भरे होते हैं। यदि हम यहां पर नंबर टाइप करेंगे तो हमारा जो एवरेज है, हमारा जो औसत है, वह चेंज होगा। आप देख सकते हैं नंबर को टाइप करने पर औसत चेंज हो रहा है। लेकिन यदि हम यहां पर कोई टेक्स्ट टाइप करते हैं या फिर हम कोई लॉजिकल वैल्यू टाइप करते हैं तो उसको एवरेज में इंक्लूड नहीं किया जाता है।
यह एवरेज फंक्शन के साथ एक प्रॉब्लम होती है कि वह केवल नंबर पर वर्क करता है, ना ही यह लॉजिकल वैल्यू पर वर्क करता है, ना ही यह टेक्स्ट पर वर्क करता है। तो अभी हमने एक्सेल में पहला फंक्शन समझा आज, एवरेज फंक्शन। अब हम समझने वाले हैं दूसरा फंक्शन जो कि है हमारा average A function. Average A function, average A function average का एक्सटेंडेड वर्जन है। यह ऑल वैल्यू पर वर्क करता है। ऑल वैल्यू मतलब नंबर पे भी वर्क करेगा, टेक्स्ट पे भी वर्क करेगा और लॉजिकल वैल्यू पर भी वर्क करेगा। लॉजिकल वैल्यू मतलब ट्रू एंड फॉल्स। यदि हम यहां पर एक नंबर टाइप करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा एवरेज फंक्शन का आउटपुट ये आ रहा है एवरेज का। अब हम यहां पर नीचे वाले सेल में लगाने वाले हैं एवरेज ए फंक्शन को। एवरेज ए यह भी क्या करेगा, आपसे एक रेंज लेगा और आपको उसका एवरेज निकाल कर दे देगा। आप देख सकते हैं दोनों जगह पर हमारा आउटपुट सेम आ रहा है, एवरेज फंक्शन में भी और एवरेज ए फंक्शन में भी। दोनों जगह पर हमारा आउटपुट कैसा आ रहा है, बराबर आ रहा है, क्योंकि एवरेज फंक्शन भी और एवरेज ए फंक्शन भी दोनों ही औसत को कैलकुलेट करते हैं। लेकिन यदि हम यहां पर किसी एक सेल की वैल्यू को बदल देते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमने एक सेल में कोई टेक्स्ट टाइप कर दिया, फॉर एग्जाम्पल दमोह, तो अब आप देखेंगे कि एवरेज फंक्शन का आउटपुट अलग है और एवरेज ए फंक्शन का आउटपुट अलग है। दोनों फंक्शन का आउटपुट अलग अलग मिलेगा आपको। क्यों? क्योंकि एवरेज फंक्शन ने टेक्स्ट को तो इग्नोर कर दिया, जब डिवाइड करेगा तो इस सेल को काउंट नहीं करेगा, लेकिन एवरेज ए फंक्शन डिवाइड करते समय इस सेल का यूज करेगा। मतलब एवरेज फंक्शन टेक्स्ट को काउंट नहीं करता है, टेक्स्ट को यूज नहीं करता है, जबकि एवरेज ए फंक्शन टेक्स्ट पर वर्क करता है। इसी प्रकार से यदि हम किसी सेल में कोई लॉजिकल वैल्यू टाइप कर देते हैं, लॉजिकल वैल्यू, तो आप देखेंगे जो एवरेज फंक्शन है वह लॉजिकल वैल्यू पर वर्क नहीं कर रहा है, लेकिन average A function logical value पर वर्क कर रहा है। तो एवरेज और एवरेज ए दोनों ही फंक्शन औसत निकालते हैं, एवरेज कैलकुलेट करते हैं, लेकिन एवरेज फंक्शन केवल नंबर पर वर्क करता है, जबकि एवरेज ए फंक्शन नंबर के साथ साथ टेक्स्ट और लॉजिकल वैल्यू पर भी वर्क करता है। यह दोनों में डिफरेंस होता है। हम इन दोनों फंक्शन को एक और एग्जाम्पल से बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने यहां पर कुछ नंबर को लिखा, यहां पर हमने पहला नंबर दिया टू, फोर, सिक्स, यह हमारे तीन नंबर हैं। अब इन तीनों नंबर का हम यहां पर निकालते हैं एवरेज। हमने एवरेज निकाला पहले, इन तीनों नंबर का हमने एवरेज निकाला, तो आप देख सकते हैं एवरेज कितना आया हमारा फोर। फोर क्यों आया? पहले तीनों नंबर को जोड़ा जाएगा, तो तीनों नंबर को जोड़ने पे कितना हो जाएगा, दो और चार छह, छह और छह बारह, बारह हुआ टोटल। टोटल में नंबर है हमारे तीन, तो बारह में तीन का भाग दिया गया, कितना आंसर आ गया हमारा चार। यह निकला हमारा एवरेज। यदि हम एवरेज ए का यूज करें और एवरेज निकालें तो भी हमें आंसर कितना मिलेगा, अभी चार मिलेगा। क्यों? क्योंकि दोनों ही फंक्शन एवरेज निकाल रहे हैं। लेकिन यदि हम यहां पर एक सेल में अब यदि लॉजिकल वैल्यू भर देते हैं, लॉजिकल वैल्यू, लॉजिकल वैल्यू क्या होती है, ट्रू एंड फॉल्स। ट्रू का मतलब वन, फॉल्स का मतलब जीरो। तो अब आप देखेंगे जो हमारा एवरेज फंक्शन है उसका आउटपुट अलग है और एवरेज ए फंक्शन का आउटपुट अलग है। ऐसा क्यों हुआ? एवरेज फंक्शन ने क्या किया, एवरेज फंक्शन ने क्या किया, दो और छह को जोड़ा, दो और छह को जोड़ेगा तो कितना हो जाएगा आठ, और आठ में दो से भाग देगा, अब तीन से भाग नहीं देगा क्योंकि वह लॉजिकल वैल्यू को तो चेक नहीं करता, तो आठ में दो का भाग देगा तो कितना आ जाएगा चार। लेकिन जो एवरेज ए फंक्शन है इसने क्या किया, छह दो आठ और एक इसको भी काउंट करेगा, एक, क्योंकि ट्रू का मतलब क्या होता है वन, तो टोटल हो जाएगा नाइन, और नाइन में तीन से भाग देगा, थ्री से डिवाइड करेगा, तो एवरेज ए का आउटपुट कितना आएगा हमारा थ्री आएगा। मतलब एवरेज ए ने ट्रू या फॉल्स को या टेक्स्ट को चेक किया, लेकिन एवरेज ने टेक्स्ट को या लॉजिकल वैल्यू को चेक नहीं किया। यह दोनों में डिफरेंस होता है। हमारे हिसाब से अब आपको एवरेज और एवरेज ए में डिफरेंस समझ में आया होगा। आप एवरेज फंक्शन को केवल नंबर के साथ यूज कर सकते हैं, लेकिन एवरेज ए फंक्शन नंबर के साथ साथ टेक्स्ट और लॉजिकल वैल्यू पर भी वर्क करता है। तो यह होता है एवरेज और एवरेज ए फंक्शन। अभी हमने एक्सेल के दो फंक्शन समझे, एवरेज और एवरेज ए। अब हम समझने वाले हैं थर्ड फंक्शन, जो कि है हमारा average if function. Average if, average if का मतलब क्या है? एक कंडीशन के आधार पर एवरेज निकालना, एक कंडीशन के आधार पर एवरेज कैलकुलेट करना। एवरेज मतलब औसत, इफ मतलब यदि। आपको एक कंडीशन के आधार पर यदि औसत निकालना है तो आप यूज कर सकते हैं एवरेज if का। एवरेज if मतलब यदि कंडीशन सही होगी तो एवरेज निकलेगा, कंडीशन गलत होगी तो एवरेज नहीं निकलेगा। एवरेज if को देखते हैं किस प्रकार यूज किया जाता है। आपको इक्वल के साथ एवरेज इफ फंक्शन को टाइप करना है। यहां पर आपको कुछ आर्ग्यूमेंट देने होते हैं। पहला आर्ग्यूमेंट हमसे क्या मांगा जा रहा है, रेंज। किस रेंज का आपको एवरेज कैलकुलेट करना है, तो हमें मार्क्स का एवरेज कैलकुलेट करना है। हमने मार्क्स वाली रेंज सेलेक्ट कर दी। इसके बाद हमें देना होता है क्राइटेरिया। क्राइटेरिया मतलब कंडीशन, आप किस कंडीशन के आधार पर एवरेज निकालना चाहते हैं। तो क्राइटेरिया को, कंडीशन को डबल कोट में टाइप किया जाता है। हमने यहां पर क्राइटेरिया दिया है ग्रेटर देन 50, ब्रैकेट को क्लोज किया। एवरेज इफ क्या करेगा, एक कंडीशन के आधार पर एवरेज को निकालेगा, एवरेज को कैलकुलेट करेगा। तो हमने यहां पर एक रेंज दी है मार्क्स की और क्राइटेरिया कंडीशन क्या दिया है, हमें केवल उन्हीं नंबर का एवरेज निकालना है जो 50 से बड़े हैं। अब हम एंटर की को प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं एवरेज कैलकुलेट होकर आ गया है। लेकिन सिर्फ कौन से नंबर का एवरेज निकलेगा, 78, 56, 56, 56, इन चार नंबर का बस एवरेज निकलेगा। इसको हम चेक भी कर सकते हैं कि हमारी जो कंडीशन है वह सही है या नहीं है। तो यहां पर हमारी जो टेबल है इसमें चार स्टूडेंट के मार्क्स 50 से ज्यादा है, 50 से ज्यादा है। तो हम इसको किस प्रकार चेक कर सकते हैं, इक्वल के साथ हम पहले इन सभी मार्क्स को ऐड करते हैं। 78 प्लस 56 प्लस 56 प्लस 56, चार स्टूडेंट के मार्क्स ऐसे हैं जो कि 50 से ज्यादा हैं। इसके बाद हम इसको डिवाइड कर देंगे 4 से, तो आप देख सकते हैं हमारा आंसर कितना आया 61.5। जो हमने एवरेज इफ फंक्शन लगाया था इसमें हमने रेंज दी थी यह, इस रेंज का हमें एवरेज निकालना था और कंडीशन क्या दी थी हमने, हमें केवल उन्हीं नंबर का एवरेज निकालना है जो कि 50 से बड़े हैं। तो 50 से बड़े चार नंबर थे, उनका एवरेज हमें निकाल कर दे दिया गया है। यह होता है एक्सेल का एवरेज इफ फंक्शन, जो कि एक कंडीशन के आधार पर एवरेज को या औसत को कैलकुलेट करता है। तो अभी हमने एवरेज फंक्शन का थर्ड टाइप समझा, एवरेज इफ। पहला था हमारा एवरेज जो केवल नंबर का एवरेज कैलकुलेट करता है। दूसरा हमने समझा एवरेज ए फंक्शन, जो कि नंबर के साथ साथ लॉजिकल वैल्यू और टेक्स्ट पर भी वर्क करता है। तीसरा हमने एवरेज फंक्शन समझा एवरेज इफ, जो कि एक कंडीशन के आधार पर एवरेज कैलकुलेट करता है। हम समझने वाले हैं एवरेज फंक्शन का फोर्थ टाइप, जो कि होता है एवरेज इफ्स। एवरेज इफ्स, यदि आपने एवरेज इफ समझ लिया तो आपको एवरेज इफ्स बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। एवरेज इफ क्या कर रहा था, एक कंडीशन के आधार पर एवरेज कैलकुलेट कर रहा था। अब एवरेज इफ्स जो है यह मल्टीपल कंडीशन के आधार पर, मल्टीपल क्राइटेरिया के आधार पर एवरेज कैलकुलेट करेगा। यदि आपको मल्टीपल कंडीशन के आधार पर एवरेज कैलकुलेट करना है तो आप एवरेज इफ्स फंक्शन का यूज कर सकते हैं। देखते हैं इसको किस प्रकार यूज किया जाता है।
आपको इक्वल के साथ एवरेज इफ्स फंक्शन को टाइप करना है। एवरेज इफ्स, सबसे पहले हमें यहां पर एवरेज रेंज देनी होती है। एवरेज रेंज मतलब हमें किस नंबर का, कौन से नंबर का एवरेज निकालना है। तो हमने यहां पर अपने स्टूडेंट के मार्क्स की रेंज दे दी। इसके बाद हमें दूसरा आर्ग्यूमेंट देना होता है क्राइटेरिया रेंज वन। क्राइटेरिया रेंज वन मतलब आपको पहली कंडीशन किस रेंज पर लगानी है। आप मल्टीपल कंडीशन लगा सकते हैं, लेकिन पहली कंडीशन किस रेंज पर लगानी है यह आप यहां पर एक रेंज दे सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल हमने यहां पर रेंज दी क्लास। हम पहली कंडीशन किस पे लगाएंगे? क्लास पे। हमने सबसे पहले जो रेंज दी है वह किसकी है? मार्क्स की। मतलब हमें मार्क्स का औसत निकालना है, लेकिन पहली कंडीशन हम किस पे लगाएंगे? क्लास पर। तो हमने क्लास वाले कॉलम की रेंज दे दी। इसके बाद हमें कामा लगाना है और पहला क्राइटेरिया या पहली कंडीशन देनी है। पहला क्राइटेरिया, पहली कंडीशन हमने दे दी यहां पर डीसीए। इसका मतलब क्या होगा? मार्क्स का एवरेज निकाला जाएगा, लेकिन कंडीशन किस पर चेक होगी? क्लास पर। क्लास पर क्या कंडीशन दे दी हमने? डीसीए। इसका मतलब क्या होगा? अब केवल उन्हीं स्टूडेंट के मार्क्स का एवरेज निकाला जाएगा जो किस क्लास के होंगे? डीसीए क्लास के। यदि हम एंटर की को प्रेस करें तो हमें यहां पर अब केवल डीसीए क्लास के स्टूडेंट का एवरेज कैलकुलेट करके दिया जाएगा और कोई क्लास के स्टूडेंट का एवरेज यहां पर नहीं जोड़ा जाएगा। यह होता है एवरेज इफ्स फंक्शन, जिसमें हम एक कंडीशन या मल्टीपल कंडीशन के आधार पर एवरेज कैलकुलेट कर सकते हैं। अभी हमने एवरेज इफ्स फंक्शन को सिंगल कंडीशन के साथ यूज किया, एक कंडीशन के साथ। यहां पर हमने मार्क्स का एवरेज निकाला था, कंडीशन लगाई थी हमने क्लास पर। अब यदि हम एक और कंडीशन लगाना चाहते हैं तो हम पहली कंडीशन के बाद कामा लगाएंगे। अब हमें देनी होती है क्राइटेरिया रेंज टू। तो फॉर एग्जाम्पल दूसरी क्राइटेरिया, दूसरी कंडीशन हम लगाने वाले हैं कैटेगरी पर, तो हमने दूसरी रेंज दे दी कैटेगरी। अब इस पर हमें जो कंडीशन लगानी है वह हमने दे दी फॉर एग्जाम्पल जर्नल। इसका मतलब क्या होगा आप? इसका मतलब है हमें मार्क्स का औसत निकालना है, एवरेज निकालना है, जिसमें से केवल उन्हीं स्टूडेंट का एवरेज निकालेंगे जिनकी क्लास होगी डीसीए और जिनकी कैटेगरी क्या होगी, जर्नल होगी। एक साथ दो कंडीशन दे दी हमने यहां पर। अब केवल उन्हीं स्टूडेंट का एवरेज निकाला जाएगा जो डीसीए क्लास के होंगे और जर्नल कैटेगरी के होंगे। एंटर की को प्रेस करेंगे तो हमें यहां पर एवरेज निकाल के दे दिया गया है। हमारी टेबल में डीसीए क्लास के चार स्टूडेंट हैं, लेकिन डीसीए के अंदर जर्नल कैटेगरी के केवल दो स्टूडेंट हैं। आप देख सकते हैं दो स्टूडेंट हैं डीसीए के जर्नल।
42 और 42 दोनों को ऐड किया जाएगा, फिर दो से भाग दिया जाएगा, तो एवरेज कितना निकल आया हमारा, 42 निकल आया। तो यह होता है average ifs function. Average ifs क्या करता है, मल्टीपल कंडीशन के आधार पर, मल्टीपल क्राइटेरिया के आधार पर औसत निकालता है। यह था एवरेज फंक्शन का फोर्थ टाइप, जो कि होता है एवरेज इफ्स। तो हमने यहां पर एवरेज फंक्शन के चार टाइप समझ लिए। पहला एवरेज है जो जनरली सामान्य तरीके से, नॉर्मल तरीके से एवरेज को निकालता है। दूसरा है एवरेज ए, जो कि लॉजिकल वैल्यू और टेक्स्ट पर भी वर्क करता है। तीसरा है एवरेज इफ, जो कि एक कंडीशन के आधार पर एवरेज निकालता है। और नेक्स्ट था हमारा एवरेज इफ्स, जो कि मल्टीपल कंडीशन के आधार पर एवरेज निकालता है। अब हम समझने वाले हैं मैक्स फंक्शन और मिन फंक्शन को। आपने मैक्स फंक्शन और मिन फंक्शन को पढ़ा होगा, समझा होगा। यहां पर हम मैक्स फंक्शन के दो टाइप समझेंगे, मैक्स और मैक्स ए। इसी प्रकार से मिन फंक्शन के दो टाइप समझेंगे, मिन और मिन ए। मैक्स का मतलब क्या होता है? मैक्सिमम मतलब अधिकतम। मैक्स का मतलब क्या होता है? मैक्सिमम मतलब अधिकतम। यदि आपको एक रेंज में से सबसे बड़ी वैल्यू निकालनी है, सबसे बड़ी वैल्यू सिलेक्ट करनी है, तो आप मैक्स फंक्शन का यूज कर सकते हैं। कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है एक्सेल में मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करने के लिए किस फंक्शन का यूज किया जाएगा, तो एक्सेल में मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करने के लिए मैक्स फंक्शन का यूज किया जाता है। और यदि आपको मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है, मिनिमम वैल्यू, तो मिन फंक्शन का यूज किया जाता है। मिन मतलब मिनिमम। पहले हम मैक्स फंक्शन को समझेंगे, उसके बाद हम समझेंगे मिन फंक्शन को। तो यहां पर हमने इक्वल के साथ मैक्स फंक्शन को टाइप किया और इसमें हमने अपने स्टूडेंट के मार्क्स की रेंज को दे दिया। ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एंटर की को प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे जो स्टूडेंट के रिकॉर्ड हैं उसमें हाईएस्ट मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, 78। तो जो मैक्स फंक्शन है इसने क्या किया, इसने हमें मैक्सिमम वैल्यू निकाल कर दे दी, अधिकतम वैल्यू निकाल कर दे दी। यह होता है मैक्स फंक्शन, जो कि एक रेंज में से मैक्सिमम वैल्यू को सर्च करता है, सिलेक्ट करता है और हमें रिटर्न कर देता है। मैक्स फंक्शन को हम इस प्रकार से भी यूज कर सकते हैं, इक्वल मैक्स, और यहां पर हम कुछ नंबर दे सकते हैं। यहां पर हमने कुछ नंबर दिए हैं। इस प्रकार से भी आप मैक्स फंक्शन का यूज कर सकते हैं। यहां पर हमें आंसर मिलेगा 10। पेपर में कई बार ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, आपको मैक्स फंक्शन लगा के दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा इसका आउटपुट क्या होता है, तो मैक्स फंक्शन जो भी बड़ा नंबर होगा वह आपको सिलेक्ट करके दे देगा।
तो अभी हमने मैक्स फंक्शन को रेंज के साथ यूज करना सीखा और साथ ही साथ नंबर के साथ यूज करना सीखा। आप मैक्स फंक्शन को रेंज पर यूज कर सकते हैं या डायरेक्ट नंबर के साथ यूज कर सकते हैं। तो मैक्स फंक्शन क्या करता है? मैक्सिमम वैल्यू रिटर्न करता है। अधिकतम नंबर जो भी होगा वह आपको रिटर्न करके दे देगा। तो एक्सेल में यदि आपको मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करनी है तो आप मैक्स फंक्शन का यूज कर सकते हैं। अब हम मैक्स फंक्शन का दूसरा टाइप जो होता है मैक्स ए, इसको समझने वाले हैं। मैक्स ए, मैक्स ए भी मैक्सिमम वैल्यू को फाइंड करता है, मैक्सिमम वैल्यू को। यहां पर हमने यह जो मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करी है यह करी है मैक्स से। नीचे वाले सेल में हम यहां पर मैक्स ए फंक्शन को लगाने वाले हैं, तो हम टाइप करेंगे मैक्स ए और हमें जो मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करनी है वह करनी है मार्क्स में। तो हमने मार्क्स की रेंज को सिलेक्ट कर दिया, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर की को प्रेस किया। आप देख सकते हैं मैक्स फंक्शन ने और मैक्स ए फंक्शन ने हमें सेम आउटपुट दिया। दोनों फंक्शन का एक ही आउटपुट है, दोनों फंक्शन एक जैसा वर्क कर रहे हैं। मैक्स फंक्शन भी मैक्सिमम वैल्यू को फाइंड करता है और मैक्स ए फंक्शन भी मैक्सिमम वैल्यू को फाइंड करता है, लेकिन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस भी होता है। डिफरेंस को समझने के लिए हम कुछ दूसरे नंबर पर इसको यूज करके देखने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने यहां पर कुछ नंबर लिखे हैं ten, five, three, minus two, minus seven, यह कुछ हमारे नंबर हैं। अब यदि हम इन सभी नंबर पर मैक्स फंक्शन का यूज करें तो आप देखेंगे यहां पर आपको मैक्सिमम वैल्यू क्या मिलेगी, टेन। यदि हम मैक्स ए का यूज करें तो भी हमें मैक्सिमम वैल्यू अभी यहां पे क्या मिलेगी, टेन। मैक्स ने भी टेन बताया मैक्सिमम और साथ ही साथ मैक्स ए ने भी क्या बताया, टेन मैक्सिमम। लेकिन यदि हम यहां पर एक वैल्यू रख देते हैं ट्रू, ट्रू एक लॉजिकल वैल्यू है, ट्रू एक लॉजिकल वैल्यू है, लॉजिकल वैल्यू है मतलब ट्रू का मतलब है वन, और फॉल्स यदि हम रख दें तो फॉल्स का मतलब क्या होता है, जीरो। फॉल्स का मतलब क्या होता है, जीरो। यहां पर हमने एक और वैल्यू रखी ट्रू। अब आप देखिए आपको आउटपुट क्या प्राप्त हो रहा है। यह आउटपुट है मैक्स फंक्शन का जो कि आ रहा है माइनस टू, और मैक्स ए का आउटपुट क्या आ रहा है, वन। जो मैक्स फंक्शन है नॉर्मल वह लॉजिकल वैल्यू पर वर्क नहीं कर रहा है। लॉजिकल वैल्यू का मतलब क्या है, वन का मतलब है ट्रू, फॉल्स का मतलब है जीरो। अब हमने जो डेटा दिया है यह है, इस डेटा में आप देखेंगे जो मैक्स फंक्शन है वह क्या आउटपुट दे रहा है, मैक्सिमम वैल्यू क्या बता रहा है, माइनस टू। लेकिन मैक्स ए क्या बता रहा है? वन। क्यों? क्योंकि ट्रू का मतलब होता है वन और वन बड़ा होगा माइनस टू से। जो मैक्स फ़ंक्शन है, वह लॉजिकल वैल्यू पर वर्क नहीं कर रहा है और max A function logical value पर वर्क कर रहा है। यह डिफरेंस होता है मैक्स में और मैक्स ए में। मैक्स फ़ंक्शन केवल नॉर्मल नंबर पर वर्क करता है, लॉजिकल वैल्यू पर वर्क नहीं करता है, इसलिए मैक्स में आउटपुट क्या मिल रहा हमें? माइनस टू। लेकिन मैक्स ए का आउटपुट क्या मिल रहा हमें? मैक्स ए का आउटपुट मिल रहा है वन। वन मतलब ट्रू। तो यहाँ पर जो मैक्स ए है वह लॉजिकल वैल्यू पर भी वर्क करता है, जबकि मैक्स लॉजिकल वैल्यू पर वर्क नहीं करता है। तो यहाँ पर हमने मैक्स फ़ंक्शन को समझा और मैक्स ए फ़ंक्शन को समझा। अब हम समझने वाले हैं मिन फ़ंक्शन को और मिन ए फ़ंक्शन को। यदि आपने मैक्स और मैक्स ए समझ लिया तो आपको मिन और मिन ए बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएँगे। मिन मतलब होता है मिनिमम, मतलब न्यूनतम, सबसे कम। यदि आपको कभी सबसे छोटी वैल्यू फाइंड करनी है तो आप मिन फ़ंक्शन का यूज़ कर सकते हैं या मिन ए फ़ंक्शन का भी यूज़ कर सकते हैं। हमने मिन फ़ंक्शन को लगाया और यहाँ पर एक रेंज दी, एंटर की को प्रेस किया तो आप देख सकते हैं हमारे टेबल में सबसे कम मिनिमम मार्क्स कितने हैं, 35। इसी प्रकार से हम मिन ए फ़ंक्शन का भी यूज़ कर सकते हैं। मिन ए फ़ंक्शन भी क्या निकाल के देगा हमें, मिनिमम वैल्यू, सबसे छोटी वैल्यू। लेकिन मिन फ़ंक्शन केवल नंबर पे वर्क करेगा, जबकि मिन ए फ़ंक्शन नंबर के साथ साथ लॉजिकल वैल्यू पर भी वर्क करेगा। जिस प्रकार से मैक्स फ़ंक्शन है, मैक्स ए है, उसी प्रकार से मिन होता है और मिन ए होता है। इसको हम एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पर अभी हमने दोनों सेल में मैक्स फ़ंक्शन को समझा था, अब हम यहाँ पर मिन फ़ंक्शन को समझने वाले हैं। तो हमारा यह डेटा है, डेटा क्या है हमारा, ट्रू फॉल्स। फॉर एग्जाम्पल यहाँ हमने रखा है जीरो और दो नंबर भी रखे हैं। अब हम यहाँ पर इक्वल के साथ मिन फ़ंक्शन को लगाते हैं। मिन हमने यहाँ पर रेंज दी है, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर की को प्रेस किया तो आप देख सकते हैं हमें मिनिमम वैल्यू क्या दी गई है, माइनस सेवन, क्योंकि सबसे छोटा है माइनस सेवन। मिन फ़ंक्शन ने ट्रू और फॉल्स को तो चेक ही नहीं किया, ट्रू और फॉल्स को चेक नहीं किया, आंसर कितना दे दिया हमें, माइनस सेवन। अब यदि यही काम हम मिन ए फ़ंक्शन से करते हैं, मिन ए से हमने रेंज को सिलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया, एंटर की को प्रेस किया, आप देखेंगे दोनों जगह पर हमें आंसर क्या मिला, माइनस सेवन। लेकिन यदि अब हम इन नंबर को बदल दें, हमने यहाँ पर कर दिया फाइव, यहाँ पर कर दिया टेन, तो आप देखेंगे अब दोनों जगह हमें आंसर क्या मिल रहा है, ज़ीरो। ज़ीरो क्यों मिल रहा, क्योंकि हमारी टेबल में एक जगह पर ज़ीरो रखा है। यदि हम इसको कर देते हैं सिक्स, अब आप देखेंगे मिन फ़ंक्शन का आउटपुट कितना आ रहा है? फाइव। मिन फ़ंक्शन का आउटपुट कितना आ रहा है? फाइव, क्योंकि मिन फ़ंक्शन केवल इन तीन नंबर को चेक कर रहा है। किस किस को? सिक्स, फाइव, टेन को। तो सबसे छोटा क्या मिला उससे? फाइव। लेकिन मिन ए फ़ंक्शन ने किस किस को चेक किया? ट्रू को। ट्रू मतलब वन, फॉल्स को फॉल्स मतलब ज़ीरो, सिक्स बड़ा है, फाइव बड़ा है, टेन बड़ा है। मिन ए को सबसे छोटी वैल्यू किसकी मिली? फॉल्स की मिली। फॉल्स मतलब ज़ीरो। तो मिन ए ने हमें आउटपुट क्या दिया? ज़ीरो। जबकि मिन फ़ंक्शन ने हमें क्या आउटपुट दिया? फाइव। तो मिन फ़ंक्शन लॉजिकल वैल्यू को चेक नहीं करता है, जबकि min A function logical value को चेक करता है। तो यह होते हैं मिन फ़ंक्शन और मिन ए फ़ंक्शन, जो कि दोनों ही फ़ंक्शन मिनिमम वैल्यू को फाइंड करते हैं, लेकिन मिन फ़ंक्शन केवल नंबर पर वर्क करता है, जबकि min A function logical value पर भी वर्क करता है। यह थे हमारे मिन फ़ंक्शन और मिन ए फ़ंक्शन। अब हम काउंट फ़ंक्शन को समझने वाले हैं, काउंट। और यहाँ पर काउंट फ़ंक्शन के हम टोटल फाइव टाइप्स समझेंगे। पेपर में कई बार काउंट फ़ंक्शन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक्सेल में काउंट फ़ंक्शन के टोटल फाइव टाइप्स होते हैं। पाँच प्रकार का काउंट फ़ंक्शन होता है एक्सेल में। पहला होता है सिंपल काउंट फ़ंक्शन, दूसरा होता है काउंट ए फ़ंक्शन, तीसरा होता है काउंट ब्लैंक, चौथा होता है काउंट इफ़ और पांचवा होता है काउंट इफ्स। आपसे पेपर में पूछ लिया जा सकता है एक्सेल में नंबर से भरे गए सेल को काउंट करने के लिए किस फ़ंक्शन का यूज़ किया जाता है। नंबर से भरे गए सेल को काउंट करना है तो यूज़ होगा काउंट फ़ंक्शन। आपसे पूछा जा सकता है एक्सेल में भरे गए सभी सेल को काउंट करने के लिए किस फ़ंक्शन का यूज़ किया जाता है। तो एक्सेल में आपने यदि किसी भी वैल्यू से सेल को भरा है, नंबर से, टेक्स्ट से, डेट से, टाइम से, उसको काउंट करना है तो काउंट ए फ़ंक्शन होता है। यदि आपको केवल ब्लैंक सेल को, एम्प्टी सेल को काउंट करना है तो यूज़ होता है काउंट ब्लैंक फ़ंक्शन। एक कंडीशन के आधार पर सेल को काउंट करना है तो यूज़ होता है काउंट इफ़ फ़ंक्शन, और मल्टीपल कंडीशन के आधार पर काउंट करना है तो होता है काउंट इफ्स फ़ंक्शन। समझते हैं हम पहले काउंट फ़ंक्शन को, जो कि है काउंट। फॉर एग्जाम्पल, हमें अपनी टेबल में यह काउंट करना है कि टोटल कितने रोल नंबर हैं या टोटल कितने मार्क्स हैं, तो हम किस फ़ंक्शन का यूज़ करेंगे? काउंट का। आपको इक्वल के साथ काउंट फ़ंक्शन को लगाना है और एक रेंज देनी है जिसको आप काउंट करना चाहते हैं। ब्रैकेट को क्लोज करें और एंटर की को प्रेस करें। तो काउंट फ़ंक्शन ने यहाँ पर काउंट किया कि आपके रेंज में, आपकी टेबल में कितने सेल में नंबर भरे गए हैं। ध्यान रखें, काउंट फ़ंक्शन केवल वही सेल काउंट करेगा जिनमें नंबर भरे गए हैं। नंबर, यदि यहाँ पर कोई ब्लैंक सेल होगा, ब्लैंक सेल होगा तो यह उसको काउंट नहीं करेगा, ब्लैंक सेल को काउंट नहीं करेगा। इसी प्रकार से यदि आपने किसी सेल में टेक्स्ट टाइप किया है, आपने किसी सेल में टेक्स्ट टाइप किया है तो यह उसको काउंट नहीं करेगा। जो काउंट फंक्शन है यह केवल उन्हीं सेल को काउंट करता है जिनमें नंबर भरे गए हैं। यदि कोई टेक्स्ट भरा गया है तो यह उसको काउंट नहीं करेगा। आप देख सकते हैं लॉजिकल वैल्यू को भी काउंट नहीं कर रहा है, ट्रू फॉल्स को भी काउंट नहीं कर रहा है। यह केवल किस पे वर्क करता है? नंबर पर। तो आपसे पेपर में पूछा जा सकता है एक्सेल में नंबर से भरे गए सेल को काउंट करने के लिए किस फंक्शन का यूज किया जाता है? वह होता है काउंट फंक्शन। यदि हम काउंट फंक्शन को रोल नंबर के स्थान पर नाम वाले कॉलम पर यूज करें, नाम में टेक्स्ट भरा गया है, एंटर की को प्रेस करें तो आप देखेंगे आंसर क्या मिला हमें, जीरो। मतलब काउंट फंक्शन टेक्स्ट को काउंट नहीं करेगा, केवल उन्हीं सेल को काउंट करेगा जिनमें क्या भरा गया है, नंबर। यह होता है काउंट फंक्शन, जो कि केवल नंबर से भरे गए सेल को काउंट करता है, यह टेक्स्ट को या लॉजिकल वैल्यू को काउंट नहीं करता है। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हमें देगा count A function. Count A भी काउंटिंग करेगा, लेकिन यह किसी भी प्रकार की वैल्यू से भरे गए सेल को काउंट करेगा। फॉर एग्जाम्पल, अब हम यूज करते हैं काउंट ए फंक्शन का। यहां पर हमने रोल नंबर की रेंज दी, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर की को प्रेस किया। आप देख सकते हैं दस रिकॉर्ड हैं, लेकिन यदि हमने एक सेल को खाली कर दिया तो काउंट ए उसको काउंट नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि वह तो ब्लैंक सेल है, खाली सेल है। यह केवल भरे हुए सेल को काउंट करेगा। यदि हम एक और सेल को खाली कर दें तो यह उसे काउंट नहीं करेगा। मतलब काउंट और काउंट ए दोनों ही भरे गए सेल को काउंट करते हैं, लेकिन काउंट क्या कर रहा था? केवल नंबर से भरे गए सेल को काउंट कर रहा था। जबकि काउंट ए में आप क्या देखेंगे, यह किसी भी प्रकार की वैल्यू से भरे गए सेल को काउंट करेगा। आपने किसी सेल में नंबर भरा है, आपने टेक्स्ट भरा है, आपने कोई सिंबल भरा है, आपने कोई डेट भरी है, कोई टाइम भरा है, हर प्रकार की वैल्यू को काउंट करता है। कौन सा फंक्शन? Count A. Count केवल नंबर से भरे गए सेल को काउंट करेगा, जबकि काउंट ए सभी प्रकार की वैल्यू से भरे गए सेल को काउंट करता है। यह डिफरेंस होता है काउंट और काउंट ए में। तो अभी हमने काउंट फंक्शन के दो टाइप समझे, एक था हमारा काउंट और एक था हमारा काउंट ए। अब हम समझने वाले हैं काउंट फंक्शन का तीसरा टाइप, जो कि होता है काउंट ब्लैंक। आपको इसके नाम से ही समझ में आ जाएगा काउंट ब्लैंक। यह केवल कौन से सेल को काउंट करता है? जो आपकी टेबल में ब्लैंक होते हैं, खाली होते हैं। आपसे पेपर में पूछा जा सकता है कि एक्सेल में ब्लैंक सेल को या खाली सेल को काउंट करने के लिए किस फंक्शन का यूज किया जाता है। तो एक्सेल में यदि आपको खाली सेल को काउंट करना है तो आप यूज कर सकते हैं काउंट ब्लैंक। आपको इक्वल के साथ काउंट ब्लैंक फंक्शन को टाइप करना है और रेंज देनी है, जिस रेंज में आप खाली सेल को काउंट करना चाहते हैं। एंटर की को प्रेस करें तो अभी हमारा आंसर आया जीरो। क्यों? क्योंकि हमारा एक भी सेल खाली नहीं है। यदि हम यहाँ पर किसी सेल की वैल्यू को हटाते हैं तो आप देख सकते हैं जो काउंट ब्लैंक फंक्शन है वह ब्लैंक सेल को काउंट कर रहा है। यह होता है काउंट ब्लैंक फंक्शन, जो कि एक्सेल में उन सेल को काउंट करता है जो खाली होते हैं, केवल ब्लैंक सेल को काउंट करता है। यह था काउंट फंक्शन का थर्ड टाइप काउंट ब्लैंक, जो कि केवल ब्लैंक सेल को या एम्प्टी सेल को काउंट करता है। अब हम समझने वाले हैं काउंट फंक्शन का अगला फंक्शन जो कि है count if. Count if, count मतलब गिनना, इफ मतलब यदि। यदि कंडीशन के आधार पर गिनती करनी है, कंडीशन के आधार पर काउंटिंग करनी है, तो आप यूज करेंगे काउंट इफ का। काउंट इफ काउंटिंग करेगा एक कंडीशन के आधार पर। आपको इक्वल के साथ काउंट इफ फंक्शन को लगाना है। सबसे पहले आपको एक रेंज देनी होती है, रेंज। रेंज मतलब जिसमें आप काउंटिंग करना चाहते हैं। हमने यहां पर रेंज दी, रेंज के बाद आपको कामा लगाना है और एक क्राइटेरिया देना है, कंडीशन देना है, जिसको हम डबल कोट में देंगे। हमने यहां पर कंडीशन दे दी, हमें वह नंबर या वह सेल काउंट करने हैं जिनमें 50 से ज्यादा कोई नंबर भरा गया हो। हम एंटर की को प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं हमें आंसर मिला फोर। फोर क्यों मिला? क्योंकि हमारी टेबल में जो स्टूडेंट के मार्क्स हैं वह केवल चार स्टूडेंट के मार्क्स हैं जो कि 50 से बड़े हैं। यदि हम यहां पर इक्वल भी लगा देते हैं तो अब हमें आंसर मिल रहा है पांच, क्योंकि 50 या 50 से बड़े पांच स्टूडेंट के हमारी टेबल में मार्क्स हैं। तो यह होता है काउंट इफ, जो कि एक कंडीशन के आधार पर रेंज को काउंट करता है। कंडीशन के आधार पर काउंटिंग करनी है तो आप यूज कर सकते हैं काउंट इफ फंक्शन का। लेकिन यह एक कंडीशन के आधार पर काउंटिंग करता है, एक कंडीशन के आधार पर। यदि आपको मल्टीपल कंडीशन के आधार पर काउंटिंग करनी है तो आप यूज कर सकते हैं काउंट इफ्स फंक्शन का। काउंट इफ्स मतलब मल्टीपल क्राइटेरिया, मल्टीपल कंडीशन के आधार पर काउंटिंग करना। यह आपको एक साथ मल्टीपल कंडीशन के आधार पर काउंटिंग करने की सुविधा देगा। आपको इक्वल के साथ काउंट इफ्स फंक्शन को लगाना है। सबसे पहले आपको यहां पर क्राइटेरिया रेंज देनी होती है, क्राइटेरिया रेंज वन। तो फॉर एग्जाम्पल हमने पहला क्राइटेरिया, पहली कंडीशन लगाई क्लास पर, तो हमने क्लास की रेंज दे दी। इसके बाद आपको कामा लगाना है, फिर आपको देना है क्राइटेरिया वन। क्राइटेरिया वन मतलब कंडीशन वन, तो डबल कोट में हमने कंडीशन दे दी। हमें वह रिकॉर्ड काउंट करने हैं जो डीसीए के हों।
ऐसे स्टूडेंट के रिकॉर्ड को काउंट करना है जो कौन सा कोर्स कर रहे हैं, डीसीए। तो पहला क्राइटेरिया लगा है क्लास पर, तो हमने क्लास की रेंज दी और क्लास का क्राइटेरिया दे दिया। इसके बाद हमने कामा लगाया। अब हमें देना है क्राइटेरिया रेंज टू। आप दूसरी कंडीशन किस रेंज पर लगाना चाहते हैं उस रेंज को सिलेक्ट करें। तो हमने दूसरी क्राइटेरिया के लिए रेंज दी है कैटेगरी। इसके बाद कामा लगाएंगे और दूसरा क्राइटेरिया देंगे। दूसरा क्राइटेरिया हमने दे दिया जर्नल। अब इसका मतलब क्या है, हमें वह रिकॉर्ड काउंट करने हैं जो डीसीए क्लास के होंगे और जर्नल कैटेगरी के होंगे। अब केवल उन्हीं रिकॉर्ड को काउंट किया जाएगा जिनकी क्लास डीसीए होगी और जिनकी कैटेगरी जर्नल होगी। आप देख सकते हैं यहां पर हमें आंसर प्राप्त हुआ टू। हमारे टेबल में ऐसे दो रिकॉर्ड हैं जो कि डीसीए क्लास के हैं और जर्नल कैटेगरी के हैं। इस प्रकार से आप यहां पर कितनी भी कंडीशन सेट कर सकते हैं। तो यदि मल्टीपल क्राइटेरिया के आधार पर, मल्टीपल कंडीशन के आधार पर आपको रिकॉर्ड को काउंट करना है तो आप यूज कर सकते हैं काउंट इफ्स फंक्शन का। यह थे हमारे आज के कुछ इंपोर्टेंट फंक्शन जो कि कई बार पेपर में पूछे गए हैं। आपसे पूछा जा सकता है एक्सेल में सभी प्रकार की वैल्यू से भरे गए सेल को काउंट करने के लिए किस फंक्शन का यूज किया जाता है। एक्सेल में ऐसा कौन सा फंक्शन होता है जो मैक्सिमम वैल्यू को फाइंड करके देता है। एक्सेल में एवरेज कैलकुलेट करने के लिए किस फंक्शन का यूज किया जाता है। एक क्राइटेरिया के आधार पर सेल को काउंट करने के लिए किस फंक्शन का यूज किया जाता है। कई प्रकार से आपको इन फंक्शन के क्वेश्चन पेपर में मिल सकते हैं। तो आज की वीडियो में हमने लगभग तेरह प्रकार के इंपोर्टेंट फंक्शन को समझा, साथ ही साथ इनको प्रैक्टिकली यूज करना भी सीखा। आप इन सभी को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।